यूपीपीसीएस प्रीलिम्स के एग्ज़ाम में लगभग 30 से 35 प्रश्न करंट अफेयर्स के रहते हैं, इससे ज़्यादा भी रह सकते हैं, यूपी करंट भी अगर मिला लें तो। आर ओ आर ओ 2023 जो आपकी परीक्षा होगी तो आर ओ में भी लगभग 25 से 30 प्रश्न रहते हैं करंट अफेयर्स के। चूँकि ये दोनों परीक्षाएँ एक महीने के अंतराल में होनी है लगभग, तो बहुत ज़्यादा करंट में आपको डिफरेंस नज़र नहीं आएगा। मतलब अगर हम डेट की बात करें, जो लेंथ आप करंट अफेयर्स तैयार करते हैं सात से आठ महीने, तो लगभग दोनों में आपको करंट उतना ही पढ़ना है। थोड़ा सा पीसीएस में आगे के एक महीने का भी पढ़ना रहेगा। तो कहने वाली बात यह है कि करंट अफेयर्स को तैयार कैसे करें। करंट अफेयर्स पे फोकस तो सभी का रहता है, कोई इसको हल्के में नहीं लेता है, जो भी सीरियस स्टूडेंट्स हैं करंट अफेयर्स तो तैयार करते हैं कहीं ना कहीं से। गलती ये हो जाती है ना कि करंट अफेयर्स में आप बहुत ज़्यादा चीज़ें पढ़ लेते हो, तो एक इतना ज़्यादा फैक्चुअल टॉपिक, एक, एक इतना ज़्यादा फैक्चुअल सेगमेंट वैसे भी है ये कि इतनी चीज़ें याद रखना संभव नहीं हो पाता है। संभव तब हो सकता है जब आप साल भर मेहनत करें, करंट अफेयर्स को महीने दर महीने ख़त्म करवाते चले। तो करंट अफेयर्स का पहले भी, अभी भी अगर आपका तैयार नहीं है तो इस चीज़ को फॉलो कर सकते हैं। अभी से अगर पढ़ेंगे, करंट अफेयर्स पे समय देंगे तो ये आपको रिजल्ट देगा अच्छा। आपको करना क्या है कि बहुत ईजी मेथड बता रहा हूँ और जो भी अपनाया है बार-बार बताता हूँ, फिर से बता रहा हूँ क्योंकि करंट में लोगों को दिक्कत हो रही है वास्तव में, अब चीज़ें सामने आ रही हैं। करना क्या है कि पर मंथ का मैंने जो परीक्षा खबरी आपको दिया हुआ है बहुत ट्रस्टेड है और इसके पहले के एग्ज़ाम्स में देखा भी आपने कितना ट्रस्ट किया जा सकता है उस परीक्षा खबरी पे। आपको करना क्या है कि परीक्षा खबरी डेली करंट अफेयर्स के पीडीएफ हमने मंथली जो है वो प्रोवाइड करवाए हैं आपको। 30 से 35 पेजेस में बहुत ईजिली आपका पूरा महीने का करंट अफेयर्स कवर हो जा रहा है। तो आप लगभग आठ से नौ महीने का पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल से, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है Jai Ho Study टेलीग्राम ग्रुप का, या फिर जाकर डायरेक्ट टेलीग्राम पे सर्च कर सकते हैं Jai Ho Study, तो वहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएंगे। बाकी सारी पेड ग्रुप्स में हमने पीडीएफ प्रोवाइड करवाई हुई है। इसके अलावा इन सभी के वीडियोस भी आपको मंथ वाइज प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। करंट अफेयर्स की प्लेलिस्ट है, हमारे चैनल पे जाकर के देख सकते हैं। तो उस प्लेलिस्ट में सारे करंट अफेयर्स के महत्वपूर्ण वीडियोस आपको दिख जाएंगे। तो ये तैयार बहुत आसानी से आपका हो जाएगा, सात से आठ दस दिन लग, लगभग आपको लगेंगे, कवर हो जाएंगे। फिर रिवीजन करिए। लास्ट में आपको क्या करना है, जैसे ही आपका, जैसे कि ग्यारह फरवरी को एग्ज़ाम है प्रीलिम्स आरओ का, ठीक है, तो आपको क्या करना है कि लगभग 20 जनवरी से 20 जनवरी तक करंट अफेयर्स आपको पढ़ना है इसमें। तो 20 जनवरी से आप जो कोई भी आपको पसंदीदा में, चूँकि आपके लालच नहीं समाप्त हो सकता किसी चीज़ का, तो ऐसा आप कर सकते हैं कि चाहे हमारी जो मैगजीन आती है या फिर जो हम करंट अफेयर्स आपको लास्ट में ईयरली करंट अफेयर्स प्रोवाइड करवाते हैं, हर बार आपको उसमें डेप्थ देखने को मिलती है, इस बार भी देखने को मिलेगी, या तो वो ले लीजिए, या फिर जित जो आपको सबसे ज़्यादा विश्वसनीय लगे मार्केट की कोई भी, चाहे वो घटना चक्र की हो चाहे घटना सार हो, कोई भी ले आकर के आप उसको पढ़ लीजिए। इससे क्या होगा, आपका कॉन्फिडेंस नहीं गिरेगा, आपको लगेगा कि हाँ चलो हमने ये भी पढ़ लिया। लेकिन आपको सच्चाई ये बता रहा हूँ कि आपका अनुभव क्या होगा। पिछली बार लोगों का अनुभव यही रहा, लोगों ने कहा सर ऐसा लग रहा है जैसे परीक्षा खबरी से ही सारी चीज़ें छपी हुई हों। ऐसा होता नहीं। करंट अफेयर्स देखिए, फैक्ट तो फैक्ट होता है, है ना। अकबर के बारे में जो मैं बताऊंगा अमूमन सारी किताबों वही रहेगा, हमने भी कहीं से पढ़ा होगा। तो करंट अफेयर्स के स्रोत तो वही होते हैं जो घटनाएं घटित होती हैं, तो हर कोई वहीं से उठाता है। मैं भी किसी ने ले लिया हो तो ये कोई बड़ी बात नहीं, आजकल तो ये सब चल ही रहा है, हर कोई हर किसी की कॉपी ही कर रहा है, है ना। तो उसमें कोई गलत भी नहीं है, आपको तो लाभ उठाना है कुल मिला करके। तो आपको क्या करना है, कोई भी मैगजीन ले लेनी है, आप उसको पढ़ डालिए। इतना आप रिवीजन कर चुके होंगे परीक्षा खबरी का, मेरी गारंटी है कि उसमें ऐसा नहीं कि आपको हंड्रेड परसेंट चीज़ें मिल जाएंगी, बहुत सारी चीज़ें ऐसी मिलेंगी जो परीक्षा खबरी में है उस मैगजीन में नहीं रहेंगी, तो वो आपका एक्स्ट्रा हो गया। प्लस बहुत कुछ चीज़ें ऐसी भी होंगी टेन परसेंट मान के चलते हैं, नाइन्टी परसेंट चीज़ें आपको वहाँ पर कवर मिलेंगी, आपको सब कुछ पढ़ा हुआ मिलेगा, लेकिन टेन परसेंट चीज़ें आपको थोड़ी सी अलग मिलेंगी या कुछ डेप्थ मिल जाए आपको, तो आपको तैयार कर लेने हैं। तो आपको करंट अफेयर्स तैयार करने के लिए कितना रह जाता है, मात्र दस प्रतिशत, सिर्फ दस प्रतिशत आपको तैयार करना रहता है एग्जाम टाइम में, तो आपके लिए बहुत ईजी हो जाता है। आप देखोगे फिर हंड्रेड परसेंट आप एग्जाम में कर करके आओगे और लास्ट मोमेंट पे आपको पूरा टाइम मिलेगा जीएस को कवर करने का। नहीं तो ये होता है या तो जीएस तैयार करके आते हो करंट छूट जाता है, करंट तैयार करते हो जीएस छूट जाता है। तो ये आपको करना है, ज़्यादा टाइम नहीं है, अभी ये कर लीजिए। बाकी करंट अफेयर्स के टेस्ट अलग से आरओ के लिए और पीसीएस, पीसीएस के लिए भी सेम चीज़, ठीक है, पीसीएस के लिए भी सेम चीज़ आपको करनी है, अलग नहीं करना है कुछ। ये करिएगा सभी परीक्षाओं में ये अपना कर देखिए, परीक्षा खबरी को फॉलो करिए ब्लाइंडली। उसके बाद लास्ट में कोई भी मैगजीन या फिर मेरी रामायण वीडियो आप देख लीजिए, कोई भी, या तो मैगजीन ले लीजिए, अगर ट्रस्ट है तो रामायण वीडियो देख लीजिए, आपको वहाँ से सारे प्रश्न मिल जाएंगे। यहाँ से नहीं मिलेंगे तो कहीं नहीं मिलेंगे, ये भी मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। तो इसके अलावा टेस्ट हम देंगे करंट अफेयर्स के, ठीक है। थोड़ा सा टेस्ट का जो लेवल है ऐसा रखेंगे कि कोई प्रश्न आए कहीं से भी वहाँ से पूछे, उसके पास्ट से या उससे संबंधित जो जीके है वहाँ से भी प्रश्न आया तो आप इजीली कर लें। तो करंट अफेयर्स के टेस्ट भी पाँच इसमें, पाँच उसमें, आरओ का पाँच, पाँच पीसीएस का, ये पाँच पाँच टेस्ट आपके बहुत काम आ जाएँगे, ठीक है। और पीसीएस के लिए अभी पीसीएस की बात हो रही है तो टेस्ट सीरीज हमारी स्टार्ट हो रही है तीन दिसंबर से, ये टेस्ट सीरीज हमारी स्टार्ट हो रही है, ठीक है। आप दिए गए नंबर पे seven nine zero five nine zero one zero one eight number दिया हुआ है, इस पे व्हाट्सअप करके या फिर कॉल करके आप पीसीएस के टेस्ट से जुड़ सकते हैं। बाकी पीसीएस प्रीलिम्स मुख्य परीक्षा, आरओ या रो प्रीलिम्स मुख्य परीक्षा के लिए इनरोल हो सकते हैं, हमारे टेस्ट सीरीज भी ले सकते हैं। समय कम रह गया है, मेहनत करिए, और अगर कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो ये वीडियो करंट के ऊपर थी, करंट आपको कैसे तैयार करना है, क्योंकि अब ज़्यादा समय है नहीं, तो ईजिली जो चीज़ें हो सकती हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। बाकी जीएस भी हमने जो प्रोवाइड करवाया बहुत ईजिली आप उसको पढ़ सकते हैं बहुत कम समय में, क्योंकि रिवीजन का ज़्यादा महत्व है। लोग पढ़ने पे ज़्यादा फोकस करते हैं, रिवीजन पे फोकस नहीं करते हैं, क्योंकि पढ़ने का उतना महत्व है नहीं जितना रिवीजन का है। जितना ज़्यादा रिवीजन करेंगे, जितने ज़्यादा टेस्ट लगाएँगे, जितना ज़्यादा क्वेश्चन आंसर सॉल्व करेंगे, फिर उससे आपका वो जो परीक्षा है वो टैकल होगी। पढ़ते रहने से, बुक उठाकर पढ़ते रहिए, उससे कुछ होगा नहीं, ठीक है। तो एक्यूरेसी आपको बनानी पड़ेगी, वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग है, हवा हवाई से काम नहीं चलेगा। ओके, बहुत बहुत धन्यवाद।